तो आज दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच में। पहले टी ट्वेंटी मैच की बात करें, अनफॉर्चुनेटली हम सबने तैयारी की लेकिन बारिश होने की वजह से टॉस तक नहीं हो पाया और लगातार बारिश हुई जिसकी वजह से मैच अबैंडन्ड यानी कि मैच को कैंसिल करना पड़ा। लेकिन आज ये दूसरा टी ट्वेंटी मैच है, सेंट जॉर्ज पार्क में ये मैच खेला जाएगा पोर्ट एलिजाबेथ में, और देखना दिलचस्प होगा कि किस तरीके से इस मुकाबले में TEAM इंडिया जो है परफॉर्मेंस करती है। हालांकि इस शहर का नाम बदल दिया गया है, बड़ा टफ है प्रोनाउंसिएशन करना, इसीलिए मैंने इसको पोर्ट एलिजाबेथ कहा है। बट आपको बता दें कि ये दूसरा T twenty match Saint George Park में भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका के बीच में, एंड ऑब्वियसली बात है कि TEAM इंडिया की क्या PLAYING XI होगी, इसी को लेकर के बहुत सारे लोगों के मन में सवाल है कि क्या यहां पर खेलते हुए ISHAN किशन नजर आएंगे, शुभमन GILL के साथ में ओपन करेंगे क्योंकि इन दोनों ने वेस्ट इंडीज में ओपन किया था साथ में और दोनों टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, या फिर आपके ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करेंगे जायसवाल के साथ में, या फिर जायसवाल और शुभमन GILL ओपन करेंगे, या ऋतुराज गायकवाड़ या शुभमन GILL ओपन करेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि शुभमन GILL होंगे, चाहे आप तीन सिनेरियो दे रहे हैं या चार सिनेरियो दे रहे हैं, हर सिनेरियो में कहीं ना कहीं शुभमन GILL आज के मैच में ओपन करते हुए नजर आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि शुभमन GILL के साथ में या तो ओपन करेंगे ISHAN किशन, या तो जायसवाल, या तो ऋतुराज गायकवाड़। अगर ISHAN किशन ओपन करते हैं शुभमन GILL के साथ में, फिर आपके जितेश शर्मा का पत्ता कट जाएगा क्योंकि दो विकेट कीपर आप नहीं खिलाएंगे और जितेश शर्मा की जगह पर फिर तिलक वर्मा टीम में आ जाएंगे। और अगर आप शुभमन GILL के साथ में ईशान को नहीं ओपन कराते हैं तो ऐसे में फिर आपके जितेश भी खेलते हुए नजर आएंगे। तो मैं आपको PLAYING XI बता देता हूं क्या हो सकता है। मुझे लग रहा है कि मैनेजमेंट जो है वो हो सकता है कि शुभमन GILL और ISHAN किशन के साथ में ओपन कराने के बारे में सोचे और जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ को इंतजार कराए, ये भी हो सकता है। या फिर हो सकता है कि शुभमन GILL ओपन करें ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में। तो ये कॉम्बिनेशन बड़ा टफ है कहना कि कौन ओपन करेगा। लेकिन चलिए अगर हम जैसे कि ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में अगर शुभमन GILL को हम खिलाते हैं या ISHAN किशन को पहले लेकर के चलते हैं, अगर ISHAN किशन ओपन करते हैं शुभमन GILL के साथ में तो फिर आपके ईशान और शुभमन GILL ओपन करेंगे। फिर तीन नंबर पर आपके खेलते हुए नजर आएंगे श्रेयस अय्यर, चार नंबर पर खेलते हुए नजर आएंगे आपके लिए सूर्य कुमार यादव, पांच नंबर पर खेलेंगे रिंकू सिंह, छह नंबर पर तिलक वर्मा। ये बैटिंग लाइनअप हो जाएगी। सात नंबर पर जडेजा खेल जाएंगे, आठ नंबर पर फिर रवि बिश्नोई, नौ नंबर पर आपके सिराज, दस नंबर पर अर्शदीप सिंह और ग्यारह नंबर पर मुकेश कुमार। ये आपकी PLAYING XI हो जाएगी। लेकिन यह भी याद रखिएगा कि अगर आज के मैच में मान लीजिए कि ISHAN किशन को फिर से ड्रॉप किया जाता है, नहीं खिलाया जाता है और ओपन कराया जाता है शुभमन GILL जायसवाल के साथ में या शुभमन GILL ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में, तो ऐसे मतलब केस में आपके लिए फिर ऋतुराज गायकवाड़ या शुभमन GILL ओपन कर रहे हैं, अगर दोनों ओपन कर रहे हैं, या शुभमन GILL और मान लीजिए कि जायसवाल अगर ओपन कर रहे हैं तो तीन नंबर पर श्रेयस अय्यर खेलेंगे, चार नंबर पर सूर्य कुमार यादव, पांच नंबर पर फिर रिंकू खेलेंगे, छह नंबर पर फिर जैस आपके जितेश शर्मा खेलेंगे, क्योंकि आपने ईशान को बाहर किया तो एक विकेट कीपर तो चाहिए ही चाहिए आपको। तो फिर छह नंबर पर आपके जितेश शर्मा खेलेंगे, सात नंबर पर जडेजा, आठ नंबर पर खेलते हुए नजर आएंगे रवि बिश्नोई, नौ नंबर पर आपके मुकेश कुमार, दस नंबर पर सिराज और ग्यारह नंबर पर आपके अर्शदीप सिंह। तो भाई मोरलेस अगर आप देखें इस टीम की PLAYING XI में तो एक ही पोजीशन के लिए फाइट है, वो है ओपनिंग स्लॉट में। ISHAN किशन की भी दावेदारी है अपनी, जायसवाल की भी दावेदारी है, ऋतुराज गायकवाड़ की भी दावेदारी है। ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि किस PLAYING XI के साथ में टीम इंडिया जाती है और किन को मौका दिया जाता है। बट आप लोग भी अपनी PLAYING XI जरूर बताइएगा कि आपके नजर में क्या हो सकता है बेस्ट PLAYING XI, किन के साथ में टीम इंडिया जा सकती है, किन को मौका दिया जा सकता है। बट मुझे ऐसा लगता है कि यार एक मन कह रहा है कि शायद ISHAN KISHAN को आज खिलाएंगे। ISHAN KISHAN और शुभमन GILL हो सकता है कि ओपन करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि ईशान को अचानक ही ड्रॉप करने से पहले एक बार जरूर सूर्य कुमार यादव चांस देंगे। हो सकता है कि आज के मैच में ईशान ही ओपन करें सूर्य शुभमन GILL के साथ में, और अगर ईशान नहीं ओपन करते हैं तो फिर ऑब्वियस सी बात है फिर आपके या तो ऋतुराज गायकवाड़ या जायसवाल ओपन करते हुए नजर आएंगे। उसमें फिर आपकी PLAYING XI जो मैंने आपको बताया कि 3 नंबर पर आपके श्रेयस अय्यर, 4 पर सूर्या, 5 नंबर पर रिंकू, 6 नंबर पर फिर जितेश खेलेंगे अगर ईशान नहीं खेलते हैं तो, और 7 नंबर पर आपके जडेजा। लेकिन अगर ईशान खेलते हैं तो फिर जितेश शर्मा नहीं खेलेंगे, वहां पर तिलक वर्मा की टीम में एंट्री हो जाएगी। गेंदबाजी लाइनअप आपको पता है कि भाई 7 नंबर पर आपके रविंद्र जडेजा होंगे, 8 नंबर पर रवि बिश्नोई होंगे, 2 स्पिनर हो गए, 3 मीडियम पेसर आप लेकर के जाएंगे, सिराज, अर्शदीप सिंह एंड मुकेश कुमार। ये आपके 3 मीडियम पेसर जो हैं वो आज के मैच में खेलते हुए नजर आएंगे। तो ये मेरे ख्याल से आपकी टीम इंडिया की PLAYING XI होगी। आपके नजर में क्या PLAYING XI होगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।